हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे ना कि जो पाटलिपुत्र, ये माफ़ कीजिएगा, तिलका मांझी यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं ना, उनका mjc Hindi paper हो गया है। तो उनके क्वेश्चन को देख लीजिए। जिनका भी एग्ज़ाम होने वाला है वो इसी पैटर्न के आधार पर तैयारी करते रहिए और अपनी तैयारी को लगातार बूस्ट करते रहिए, छोड़ना नहीं है कुछ भी। इसी तरह का प्रश्न आपके लिए भी आएगा तो आप भी तैयार रहिए। कैसा प्रश्न आता है नहीं आता है उन चीज़ों को समझिए। अब देखिए इनके जो प्रश्न थे वह कैसे थे, तो देख लीजिए 2023 सेशन 2023-27 का है और 70 नंबर का एग्ज़ाम है, 3 घंटे का समय था इनका। और सेक्शन ए, यानी सेक्शन ए में आपका जो है, हम आपको बताए भी थे, सेक्शन ए में 10 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है जो कि 2-2 नंबर का है, यानी 20 नंबर का यही था। तो अब चलिए सेक्शन ए के दसों क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं ताकि आपको ये समझ में आए कि ऑब्जेक्टिव किस लेवल का था और आपकी तैयारी अगर इस लेवल में नहीं है तो आप उस तरह की तैयारी करें। पहला क्वेश्चन जो था, हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालखंडों में बांटा गया, यानी क्या भाग में बांटा गया हिंदी साहित्य के इतिहास को। तो ये जब हम पढ़ा रहे थे, पहला लेक्चर आप देखिएगा हिंदी साहित्य का जो हम पढ़ाए हैं, तो वहाँ बताए हैं कि रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा हिंदी साहित्य को 4 युगों में बांटा गया है। तो ये बस इतना ही आंसर सही हो जाएगा। यही जो पहला लेक्चर है ना, उससे 4 क्वेश्चन सही हुआ है और 4 क्वेश्चन उसी से लड़ा हुआ है। तो आप खुद भी देखिएगा, अभी तुरंत हम बता देंगे। तो 4 युगों में इसको बांटा गया है, तो ये बात ध्यान में रखिएगा। तो पहला का उत्तर आपका पता हो गया होगा, आपको समझ में आ गया कि इसका सही उत्तर क्या होगा, 4, यानी कि सही है। उसके बाद आ जाइए दूसरा प्रश्न जो है उसको अब देखिए, हिंदी साहित्य के आदिकाल का आरंभ कब से माना जाता है, यानी आदिकाल की शुरुआत कब हुई और ये कब से माना जाता है। तो इसको रामचंद्र शुक्ल के द्वारा जो आदिकाल का शुरुआत, यानी सबों ने जिसको स्वी-, स्वीकारा है, तो वो देखिए 1050 से 1375 तक का काल आदिकाल है और इसी को वीर गाथा काल कहा जाता है। जो कि वीर गाथा काल कौन बोले थे, रामचंद्र शुक्ल बोले थे, जो हम आपको पढ़ाए थे वीडियो तो वहाँ बताए थे, नहीं तो आप देख लीजिए वीडियो में जाके, वहाँ हम बताए हैं कि नहीं। तो देखिए अब यही क्वेश्चन आपसे पूछा है कि आदि काल का शुरुआत कब हुआ, तो 1050 ईस्वी से। तो आपको पता है कि 1050 ईस्वी मार दीजिएगा, सही हो गया। आदिकाल की परिस्थितियां कैसी थी, ये देखिए दूसरा जो वीडियो था उसमें युद्ध परक, यानी उसमें वीरों के बारे में लिखा गया, रस के बारे में लिखा गया है। तो ये चीज़ हम बताए थे कि वीर के बारे में, रस के बारे में, जो चंद्रवरदाई का पृथ्वीराज रासो है, ये सब क्वेश्चन एकदम आपके एज it is आ गया है जो पढ़ाया हुआ है। नहीं पढ़ाए हैं तो आप बताइएगा कि हाँ कौन जहाँ नहीं पढ़ाए वह भी बता देंगे कि हम क्या नहीं पढ़ाए, और जो पढ़ाए हैं वह भी बता देंगे कि हम क्या अभी तक पढ़ाए हैं। तो देखिए युद्ध परक था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा आदिकाल को क्या कहा गया है, तो वीर गाथा काल, यानी आदिकाल को रामचंद्र शुक्ल के द्वारा वीर गाथा काल कहा गया है, जो कि इसके विभाजन जो आदिकाल का किए थे तो उसी समय। चलिए अगले प्रश्न को अब देखिए, कह रहा प्रसिद्ध आदि कवि कौन है? तो ऑप्शन है कबीरदास, उसके बाद है सूरदास, उसके बाद भूषण, उसके बाद चंदबरदाई। जब हम आदिकाल का आज ही का वीडियो जो सुबह में डाले हैं, देखिएगा कि आदिकाल के पर, प्रमुख कवि और रचनाकार और प्रवृत्तियाँ, तो वहीं से ये क्वेश्चन था। तो उसमें हम बताए थे चंदबरदाई की रचना पृथ्वीराज रासो, तो चंदबरदाई एकमात्र कवि थे जिनके बारे में हम चर्चा किए थे, और ये तीनों ऑप्शन इसमें हम चर्चा नहीं किए थे, तो ये सही नहीं होगा। ठीक है, आ जाइए। हिंदी साहित्य के आदिकाल के पश्चात किस काल का आगमन होता है, यानी आदिकाल के बाद कौन काल आता है, यही हिंदी साहित्य में पूछ रहा है। तो चलिए इसके भी ऑब्जेक्ट मतलब उसको देख लेते हैं कि हम पढ़ाए हैं कि नहीं। तो आइए देखिए, आदि काल के बाद देखिए पूर्व मध्यकाल आता है, फिर उत्तर मध्यकाल आता है, फिर आधुनिक काल आता है जिसको भक्ति काल बोलते हैं। आदि काल के बाद भक्ति काल जिसे पूर्व मध्यकाल कहते हैं, वही भक्ति काल कहा जाता है। तो यही इसी का आगमन होता है। तो चलिए ऑप्शन को देखिए कि आपका ऑप्शन में ये है कि नहीं कि आदिकाल के बाद कौन सा काल आता है। तो देखिए भक्ति काल दूसरे नंबर पे है, तो यही होगा आपका सही। फिर देखिए सगुण और निर्गुण किसके प्रकार हैं, ये भक्ति के प्रकार हैं, युद्ध के, कला के, नीति के। ये तो सगुण और निर्गुण आप जानते होंगे भक्ति के प्रकार हैं, ये सामान्य चीज़ें हैं। आज ये अगले प्रश्न को देखिए, जो कि रीति काल का आरंभ कब से माना जाता है, यानी रीति काल की शुरुआत कब हुई, ये कब से माना जाता है। तो देखिए यह भी पहले ही लेक्चर का है। तो देखिए रीति काल की शुरुआत जो है 1700 से 1900 ईस्वी मानी जाती है। यानी एक स्लाइड से आप देख सकते हैं कि आपका 1 2 3 4 5 क्वेश्चन आ चुका है। यानी रीति काल की शुरुआत जो है वह 1700 से 1900 ईस्वी मानी जाती है। आप जो पढ़ रहे होंगे आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि हाँ सर हमने पढ़ा है या हमने नहीं पढ़ाया है या हम झूठ बोल रहे हैं, यह भी बता दीजिएगा। अगर हम झूठ बोल रहे हैं तो फिर हम समझ जाएंगे कि हमने नहीं पढ़ाया है। तो देख लीजिए ये सही होगा, आपको हम बता भी दिए 1700 से 1900 ईस्वी पूर्व तक ईस्वी तक का। अब देखिए जो हम नहीं पढ़ाए हैं, ये नंबर हम नहीं पढ़ाए हैं, और ये देखिए इसमें क्या है, और इसको भी नहीं पढ़ाए हैं, दोनों को नहीं पढ़ाए हैं, जो कि हम बोलने में कहीं हिचक नहीं खाते कि हमने नहीं पढ़ाया तो नहीं पढ़ाया है। तो अब जब नहीं पढ़ाया तो नहीं पढ़ाया है, सीधी बात है, हम पढ़ा देंगे अब, क्योंकि अभी आपके पास समय है, हम उसको करा देंगे। हम नहीं कराए थे तो हम करा देंगे। ज्ञान मार्गी कवि किसे माना गया, यानी ज्ञान मार्गी कवि कौन थे? जयसी हैं, सूरदास, तुलसीदास और कबीर। इनमें से सही ऑप्शन आपको चुनना है। आप ऑप्शन कमेंट में कीजिएगा कि आपने पढ़ा है तो आप बताइएगा। रीति मुक्त कवि किसे माना गया? धनानंद है, बिहारी लाल है, देवदत्त है, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से सही उत्तर आपको चुनना है तो धनानंद होगा या क्या होगा, आप खुद ही कमेंट कीजिएगा। ये दोनों क्वेश्चन जो हम नहीं पढ़ाए थे ये दोनों छोड़ दिए। 8 क्वेश्चन आपका जितना 3 ही लेक्चर लिए हैं हिंदी का, और 3 में से 8 क्वेश्चन आपका लड़ गया है। देख लीजिए आपके पास प्रूफ भी है और मेरा वीडियो पड़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि हम झूठ बोल रहे हैं, आप खुद भी देख लीजिएगा।
आ जाइए अब जो सेक्शन बी में है, पाँच नंबर का एक क्वेश्चन और चार चार नंबर, मतलब चार चार नंबर का, माफ़ कीजिएगा, चार क्वेश्चन है जिसमें पाँच पाँच नंबर का बीस नंबर का आपको लिखना था। तो देखिए पहला है आदिकाल की परिस्थितियों का वर्णन करें, पहला क्वेश्चन था, तो ये तो आज ही पढ़ाए हैं। प्रेम मार्गी भक्ति क्या है, इसको लिखना था। रीति सिद्ध क्या है, कवि कौन है रीति सिद्ध वाले, उनके बारे में। राजश्रयी भक्ति क्या है, सूरदास के बाल कृष्ण की चर्चा करना था। उसके संत कबीर के बारे में लिखना था। इसमें देखिए हम अभी सब्जेक्टिव नहीं उतना पढ़ाए हैं, तो इस वजह से हम कोई दावा नहीं करते कि हम सब पढ़ा दिए, नहीं पढ़ाए हैं तो नहीं पढ़ाए हैं। तो इसमें एक ही चीज़ हम अभी तक पढ़ाए हैं, आदिकालीन परिस्थितियाँ, आदिकालीन जो परिस्थितियाँ थी उसको हम पढ़ाए थे। बाकी इसमें से पांच ऑप्शन जो है उसको हम अभी तक नहीं टच किए हैं, तो आप खुद पढ़ लिए होंगे तो आप बना दिए होंगे। उसके बाद देखिए जो दस नंबर का क्वेश्चन था, तीन क्वेश्चन, अब उसको देखिए, हिंदी साहित्य के आदिकाल की परिस्थितियाँ और प्रवृत्तियों का वर्णन करें। ये जो दूसरा जो हमने बताया था, दूसरा जो टॉपिक हम पढ़ाए थे, दूसरा लेक्चर जो लिए थे हिंदी साहित्य का, तो उसी में इसको पढ़ाए थे, आदिकालीन परिस्थिति प्रवृत्ति सब बता दिए थे, तो वहीं से ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। उसके बाद आ जाइए अगला प्रश्न को देख लीजिए, हिंदी साहित्य के भक्ति काल के कवि जो है कबीरदास के बारे में लिखना था। उसके बाद देखिए रीतिकालीन कवि धनानंद के बारे में आपको लिखना था और रीति मुक्त कवि के बारे में, सबके बारे में लिखना था। रवि नहीं, संत कवि तुलसीदास के बारे में हिंदी साहित्य में उनका क्या योगदान है उनको लिखना था। फिर देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास में कवि विद्या विद्यापति की भक्ति एवं श्रृंगार योगदान का वर्णन करना था। यही आपका लॉन्ग आंसर क्वेश्चन था जिसमें आपको सही करना था। देखिए लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन हम दो ही अभी तक आपको आया होगा इसमें, अगर हमसे पढ़े होंगे तो, और नहीं पढ़े होंगे तो खैर कोई बात नहीं है, लेकिन हम दो ही टॉपिक जो तीन टॉपिक तीन क्लास लिए हैं उससे पूरा ऑब्जेक्टिव आठ ऑब्जेक्टिव लड़ा है, इसलिए आप पूरे क्लास को देख लीजिए और यकीन मानिए इससे क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछा जाएगा, नहीं पूछा जाएगा तब बोलिएगा। उसके अलावा जो बचा हुआ है उसको हम कंप्लीट कराएंगे, वन शॉट में ख़त्म कराएंगे। आप यकीन मानिए हमारे चैनल से जुड़े हैं तो आपका पूरा का पूरा तैयारी करा दिया जाएगा, किसी भी तरह के की आपसे छलबाजी नहीं की जाएगी, ये तो यकीन आप रख सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए ना प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।